नमस्ते विरनामे सिध्धानत और आप देख रहे हैं दिललनटॉप.com कानपूर का विक्रू कानड दोर तो इन जुलाई की राद विकास दूबे और उसके सहयोगी ने पुलिस की दविश देने के पुलिस की टीम पर कहिए दूरूप से हमला किया आप पुलिस करमियों की मौत हो गई इसमें पुलिस की तफ्तीश और पूरी मामले की जाश लगातार जारी है विकास दूबे के गैन के मेंबर्स भी पकड़े जा रहे हैं इसी करम में कानपूर पुलिस ने 14 जुलाई यानि आज की तारीख में सुबह सुबह विकास दूबे दी है शशिकांत संबंद में विकास दूबे का ममेरा भाई है शशिकांत के पिता और विकास दूबे के मामा प्रेम प्रकाश को घटना के अगले दिन यानि तीन जुलाई की सुबह सुबह पुलिस ने मुट भीड में मार गिराया था और उचक बात ये है कि पुलिस ने द प्रशांद कुमार ने क्या कहा? कहा कि मंगलवार 14 जुलाई को एसोजी टीम, शिवराज गुर्थाने की पुलीस और रेलवे बाजार पुलीस ने मुख्बिरी पर शशिकांद उर्फ सोनू, उर्फ प्रेम कुमार, उर्फ राजा राम को गिरफतार किया है पुस्ताष में शशिकांद ने घटना में अपने सलितता यानि अपने शामिल होने की बाद को स्वीकार किया है ऐसा पुलीस ने कहा है शशिकांद ने बताया है कि दविश डालने गई, टीम का असलहा शशिकांद और विकास दूबे के घर पर छिपाया गया है लेकिन यहां पर ये जानकारी देना थोड़ा जरूरी लग रहा है कि विक्रू कांट के दो दिनों बाद ही कांदपूर पुलिस ने विकास दूबे का घर धहा दिया था घर में खोजबीन की थी, बरामद हुए हथियारों, देसी बमों, इन सब का ब्योरा मीडिया में भी आया था इसके बाद फॉरंसिक विभाग की टीम भी गई थी विकास दूबे के घर पर अब सवाल उठ रहे हैं कि क्या पुलिस को उस समय विकास दूबे के घर से सरकारी असलहे, सरकारी हथियार नहीं बरामद हुए थे जब पुलिस और बाद ने फॉरंसिक टीम चान बीन कर रहे थे भरहल प्रशान कुमार ने ये भी माना है कि मुंबई से भी दो लोगों को मुंबई एटियस द्वारा गिरफतार किया गया है इन दो लोगों कानपुर लाया जा रहा है ये दो लोग बिक्रुकान की घटना में अभी तकवानशीत नहीं है नहीं आरोपियों की लिस्ट में इनका नाम है लेकिन पूस्ताच होगी पूस्ताच के बाद हो सकता है कि स्थिरियां बदल जाएं एसी भी आशंका जदाई जा रही है इस पूरे मसले पर हमारी नजर बनी हुई है अपडेट्स आते रहते हैं हम आपके भी शल्द आते रहते हैं अपडेट्स पाने के लिए ललनटॉप के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फेस्बूप पेज को लाइक कीजिए हमारा एब है गूगल के प्ले स्टोर पर डाउनलोड कीजिए दिव ललनटॉप एब तो सारे वीडियो किस्से कहानिया खबर सब कुछ सबसे ललनटॉप को फॉलो कर दे रही है शुक्रिया